क्या आपका Computer ज़्यादा डाटा खा रहा है या फिर आपका जो मोबाइल डाटा है वो आपके Computer में ज़्यादा खर्च हो रहा है? तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। आज मैं आप लोग को एक ऐसी tips बताने वाला हूँ जिससे आपके Computer में ज़्यादा मोबाइल डाटा खाने की जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं ram prajapati और Ramji Tech चैनल में आपका स्वागत है। तो यदि आपके Computer और laptop में मोबाइल डाटा ज़्यादा खर्च हो रहा है तो आपको यहाँ पर तीन सेटिंग करनी है। इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर सर्च आइकन में टाइप करना है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर। ये ऐप को अपने laptop या Computer में ओपन करें। उसके बाद जैसे ये ऐप आपके Computer की स्क्रीन पर ओपन हो जाए तो आपको यहाँ पर जो प्रोफाइल पिक्चर है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे की साइड में आपको ऐप सेटिंग दी गई है, इस ऐप सेटिंग पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऐप अपडेट्स का ऑप्शन दिया गया है, अपडेट ऐप्स ऑटोमेटिकली। इसका मतलब ये है कि यदि आप इसको ऑन रखते हैं तो ये आपका मोबाइल डाटा खा लेगा, क्योंकि ऑटोमेटिकली है। यानी कि जहाँ जहाँ जो ये ऑटोमेटिकली वाला सिस्टम है इसको बंद करना पड़ेगा ताकि आपका Computer आपके मोबाइल डाटा को ज़्यादा इस्तेमाल ना करे। तो इसको आपको ऑफ कर लेना है। इसके बाद से आपका जो Computer है या laptop है वो मोबाइल डाटा नहीं खाएगा। दूसरा सेटिंग है वो आपको यहाँ पर सर्च बार में जाना है, यहाँ पर टाइप करना है सेटिंग। यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेटिंग ओपन हो जाएगी। ओपन हो जाएगी उसके बाद से क्या करना है, आपको यहाँ पर विंडो अपडेट पर आना है। नीचे के साइड में आपको विंडो अपडेट का ऑप्शन मिलेगा। विंडो अपडेट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है और इस पर क्लिक करके आप अपने laptop या Computer का जो अपडेट हिस्ट्री है उसको एक्सटेंड फॉर थ्री वीक कर देना है। इससे क्या है कि आपका जो Computer है वो अपडेट होने के लिए आपके मोबाइल डाटा का इस्तेमाल नहीं करेगा और आपके मोबाइल का डाटा ज़्यादा खर्च नहीं होगा। तीसरा tips ये है कि आपको यहाँ पर फाइंड अ सेटिंग में क्लिक करना है और उसके बाद से यहाँ पर डाटा यूसेज का यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है। जैसे आप यहाँ पर डाटा यूसेज टाइप करते हैं तो यहाँ पर डाटा यूसेज ओवरव्यू आ जाता है। इस पर आपको क्लिक करके ओपन कर लेना है। यहाँ पर ये ऑप्शन आपको Network एंड Internet में एडवांस Network सेटिंग में मिलता है, अगर आप स्टेप बाय स्टेप जाएंगे तो। यहाँ पर आपको मोर सेटिंग के नीचे आपको डाटा यूसेज का ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको जो भी आपका internet है, चाहे वाईफाई हो या फिर ईथरनेट हो, यहाँ पर आपको क्या करना है, मीटर्ड कनेक्शन का एक ऑप्शन दिया गया है, इसको आपको ऑन कर लेना है। पहले से ऑफ होगा, इसको आप ऑन कर देंगे तो ये जो है आपके मोबाइल से डाटा कम यूज करेगा। तो मैं इसको ऑन कर देता हूँ। इसके अलावा आपको यहाँ पर एक और सेटिंग करनी है जिससे आपका Computer ज़्यादा मोबाइल डाटा नहीं खाएगा। एडिट लिमिट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम जितना भी मोबाइल डाटा चाहते हैं कि हमारा मोबाइल डाटा Computer यूज करे, उतना मोबाइल डाटा हम यहाँ पर लिख देंगे। फॉर एग्जांपल कि मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि मेरे मोबाइल का जो डाटा है वो मेरा Computer या laptop 300 एमबी से ज़्यादा खर्च ना करे, तो मैं यहाँ पर 300 और यहाँ पर एमबी सेलेक्ट कर दूंगा, ओके, एंड यहाँ पर सेव कर दूंगा। तो अभी क्या है कि यहाँ पर ये लिमिट बढ़ चुकी है और जब ये 300 MB तक डाटा यूज कर लेगा तो हमारा जो मोबाइल डाटा है वो हमारा Computer नहीं यूज करेगा। तो ये सारी सेटिंग है जिसको करने के बाद आपका laptop और Computer आपके मोबाइल डाटा का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करता है और ज़्यादा डाटा यूसेज की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है। तो दोस्तों, यदि आप इस Video में बताई गई tips को फॉलो करते हैं तो इससे आपका Computer हो या फिर laptop हो, मोबाइल का डाटा कम यूज करेगा और जहां पर इंपॉर्टेंट है, जो जरूरी है, वहीं पर सिर्फ यूज करेगा। अनवांटेड जगह पर आपका मोबाइल डाटा आपका Computer नहीं खाएगा। तो यदि Video पसंद आई है तो Video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिसका भी मोबाइल डाटा बहुत ज़्यादा और जल्दी से खत्म हो जाता है।